हलो एब्रीवान नीलम्स किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं बहुती टेस्टी और यूनिक सी रेसीपी मिक्स बेज कोपता करी यह सबजी बढ़ों को तो क्या बच्चों को भी बहुत ज्यादा पसंद आती है अक्सर बच्ची सभी सबजीयां खाना पस आधा चोटी चम्मच समफ डाल देंगे एक चोटी चम्मच साबुत धनिया के बीज डाल देंगे एक बड़ी इलाइची और दो हरी इलाइची डाल देंगे आधा चोटी चम्मच काली मिर्च डाल देंगे दो लॉंग डाल देंगे दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे इ यह सबी चीज है अच्छे से रोष्ट हो गई है आप हम इसमें छै लैसुन की कलिया डाल देंगे एक इंच अदरक डाल देंगे अदरक को मैंने yapmış में कट कर लिया है दो मीडियम साइज की कटी हुई प्याज डाल देंगे और तीन मीडियम साइज के कटे हुए टमाटर डाल देंगे मिला देंगे और इनको थोड़ी देर ऐसे ही पका लेंगे अब हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे ताकि यह जो टमाटर और प्याज है अच्छे से पक जाएं हम इन्हें लिट से कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकाएंगे या जब तक कि अच्छे से पक ना जाएं जब तक यह पक रहे हैं तब तक हम कोपता बनाने की तयारी कर लेते हैं इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक मिक्सिंग बावल और यह मैंने एक कटोरी बारी कटा हुई पत्ता गोवी लिया है इसे हम बावल में डाल देंगे एक मीडियम साइज की बारी कटी हुई प्यास डाल देंगे एक कटोरी ग्रेट किया हुआ फूल गोवी डाल देंगे एक कटोरी दरदरी ग्रैंड की हुई हरी मतर डाल देंगे यह देखिए मतर को इस तरह से दरदरा ग्रैंड कर लेना है अब हम इसे भी बावल में डाल द देते हैं। 12 medium size की बारी कटी हुई गाजर डाल देंगे। एक चोटी size की बारी कटी हुई शिम्ला मिड्स डालेंगे। आधा चोटी चम्मच grate किया हुआ अधरक डाल देंगे। आधा कटोरी बारी कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। और ये मैंने यहाँ पर एक medium size का उबला हुआ आलू लिया था और आलू को ग्रेट करके इसमें डाल दिया है friends यहाँ पर मेरा camera ओफ हो गया था तो मैं आपको आलू डालते हुए दिखा नहीं पाई तो आप इसमें एक उबला हुआ आलू ग्रेट करके डाल दीजिएगा अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे एक चोथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे एक चोथाई छोटी चम्मच गरम मसाला एक चोटी चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे मेथी को इस तरह से क्रश करके डालेंगे इससे कोपता में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है बाइंडिंग के लिए हम इसमें तीन चोटी चम्मच बेसन डालेंगे एक चोटी चम्मच कॉर्ण फ्लोर डालेंगे अब हम इसमें 3 चमधerem में रही हैं जरुरत लगेoff है कि तवी सबजियें काट रहें और सबजियों में बिलकुल भी पानी नहीं होना चाहिए अगर आपके पास इस तरह का चौपर है तो आप इससे सबजियों को बारीक चौप कर लिजिए इससे सबजियां बहुत बारीक चौप हो जाती है मैंने भी इसी चौपर से सारी सबजियों को चौप किया है तो यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इससे round कोपता बॉल्स बनाएंगे मिक्सचर को इस तरह से हाथ में लेकर नीवू की साइज की बॉल बनाएंगे यह देखिए इस तरह से हमें बॉल बना लेना है दोनों हतेलियों के बीच में बॉल को रखेंगे और इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि ये जो बॉल्स का मिक्सर है ये टाइटली चिपक जाए इसी तरह से सारे मिक्सर की हम बॉल बना लेंगे तो ये देखिए मैंने ये बॉल्स बना कर रेडी कर ली है मैंने यहाँ पर इस सूखी मैदा ली है और यह जो balls हैं इन्हें मैं मैं डाल कर रोल करूंगी तो आप इस तरह से balls को मैदे में लपेट लीजिए इसके बाद हाथ से इस तरह से रोल कर लीजिए इससे क्या होगा कि जब हम balls को fry करेंगे तो यह balls फटेंगे नहीं और इनके उपर अच्छा सा color आ जाएगा आप इस तरह से बॉल को मैदे में लपेट कर रॉल कर लीजिए अब मैं इसे प्लेट में रख देती हूँ और इसी प्रोसेस से सारे बॉल को मैदे में लपेट कर तयार कर लेती हूँ तो यह मैंने यहाँ पर सारे बॉल कर लिए हैं आप बढ़ते हैं अगले प्रोसिस की ओर और यह यहाँ पर हमारे फ्याज टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं हमने जो इसमे लैसुन और उदक डाला है इससे बहुत बढ़ा खुशोबु आ रही है और अदरक लैसुन भी अच्छे से पक गए हैं अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे जब अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे जब तक यह ठंडा हो रहा है तब तक हम यह कोपता फ्राई कर लेते हैं मैं इसे साइड में रख देती हूं और में तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल हमारा अच्छा गरम हो गया है इन्हें फ्राई करने के लिए हमें तेल मीडियम गरम चाहिए अब हम इस तरह से एक एक करके बॉल तेल में डाल देंगे एक बार में जितने बॉल्स कढाई में आ जाएंगे उतने बॉल्सम तेल नहीं को पलट देंगे और उलट पलट करते हुए इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे और हाँ इसी तरह की और भी सब्जियां मैंने अपने चैनल पर अपलोड की हैं पनीर कोपता की रेसिपी भी मैंने शेयर की हैं अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आ अब हम इने प्लेट में निकाल लेते हैं को कोपता का एक बैच फ्राई हो गया है अब हम दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं यह दूसरे बैज के कोपता भी फ्राई हो गए हैं अब हम इन्हें भी उसी प्लेट में रख लेते हैं यह देखिए यह कितने बढ़िया बॉल्स बनकर रेडी हुए हैं आप चाहें तो इन्हें चाय के साथ ऐसे ही खा सकते हैं अब में इन्हें साइड में रख देती हूं एक बॉल में आपको तोड़ कर दिखाती हूं तो यह देखिए आप देख सकते हैं कि कितने सौप्ट बॉल्स बनकर रेडी हुए हैं यहाँ पर यह प्यास टमाटर भी पूरी तरीके से थंडे हो गए हैं अब हमिने मिक्सर जार में डाल कर इसका का फाइन पेस्ट बना लेते हैं इसमें अधा कप के लगबक पानी डाल देंगे धक्कन को बंद करेंगे और इसका fine paste बना लेंगे तो यह देखिए इस तरह से हमें इसका fine paste बना लेना है अब हम इस paste को इस rehe крут integr से चान लेते हैं ताकि इसमें जो हमने इलाइची डाली है उसके छिल के कमाटर के बीज और अदरक के कुछ टुकड़े भी अगर बिना पिसे रह गए होंगे तो इस तरह से स्टेनर से छानने से वो सब निकल जाएंगे मिक्सर जार में जो थोड़ा सा पेष्ट लगा हुआ था उसमें मैंने पानी डाल दिया है तो इस पानी को मैं इसी में डाल देती हूँ यह देखिए आप देख सकते हैं कि एक दो पीस अदरक के भी रह गए हैं और यह मोटा मोटा मसाला भी है आप इस मसाले को किसी भी सबजी में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अगर आपका चोड़ी बनाए तो उसमें भी इस मसाले को इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह ग्रेवी क में और बड़े छमाच लगभाग तेल गरमंग六 चम्माच जीरा को बिण Jadi吧 करेकल होने व?". अब हमें दो पात्ता डाल देंगे चैंब जो पेष्ट दो मिनट ग्रेवी को मेडियम फिलेम पर केपमें तो मैंने ग्रेवी को दो मिनट पका लिया है, अब हम इसमें कुछ मसाले याट करेंगे, मसालों में एक चोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चोटा गरम मसाला डाल देंगे पीस्ट के साथ मसालों को थोड़ी देर बूल लेंगे यह मसाले अच्छे से भुन गए हैं अब मैं इसमें थोड़ी सी मलाई अट करूंगी यहां पर फ्रेस मलाई लीजिएगा दो चोटी चम्माच मलाई मैं इसमें अट करूंगी एक छोटा चम्माच टोमेटो केचप डालूंगी मलाई और टोमेटो केचप से ग्रेवी का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है मिला देंगे और ग्रेवी को मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक यह ग्रेवी हलकी सी थिक ना हो जाए क्योंकि हमने जो मलाई डाली है उसे भी हमें पकाना है और ये तीन या चार मिनट में अच्छे से पक जाती है और ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है आप देख सकते हैं कि ग्रेवी का कलर कितना पढ़िया लग रहा है अब हमें इसको इस से जदा नहीं पकाना है इस से पर हम इसमें आप पानी याट करेंगे तो मैं यहां पर एक बड़े कप से भर कर पानी डाल रही हूँ साथी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे नमक इसमें ग्रेवी के हिसाब से डालिएगा क्यूंकि हमने बॉल्स में नमक डाला है मिला देंगे और लिट से कवर करके मीडियम फ्लेम पर इसी तब तक पकाएंगे जब तक कि ये ग्रेवी हलकी सी थिक ना हो जाए तीन-चार मिनट में ये ग्रेवी अच्छे से पक जाती है क्रेवी को बीच में एक बार चला दीजिएगा ये ग्रेवी अभी पतली है तो वापस से लिट से कवर करके थोड़ी दिर हम ग्रेवी को और पकाएंगे थोड़ी दिर मैंने ग्रेवी को पका लिया है तो आप देख सकते हैं कि ये ग्रेवी अब काफी थिक हो गई है और ये अच्छे से पक गई है ये देखिए आप देख सकते हैं कि ग्रेवी की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है ना ही ये ज़्यादा थिक है और ना ही ज़्यादा पतली है हम जैसे ही कोपता में गρεवी को डालते हैं तो हลकी से ये थिक हो जाती है अब हम इसमें थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे इस से गρεवी का कलर और भी अच्छा लगने लगता है मिला देंगे तो यह हमारी ग्रेवी रेडी है अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि जब आपको कोप्ता करी को सर्व करना हो तभी इस ग्रेवी में कोप्ता बॉल्स को डालिएगा इस तरह से ग्रेवी को बना कर रख लीजिएगा और जब आपको सर्व करना हो तो ग्रेवी को गरम कीजिए और गरम करने के बाद ही कोपता बॉल्स को एड़ कीजिएगा पहले से कोपता बॉल्स को ग्रेवी में डाल कर मत रखिएगा नहीं तो क्या होगा कोपता सारा का सारा मौस्टर अबजॉर्ब कर लेगा और जो ये कोपता की ग्रेवी है ये बहुत ज्यादा थिक हो जाएगी और कोपता भी बहुत ज्यादा फूल जाएगा मैं इसे अभी सर्व करने जा रही हूं तो मैं इसे कोपता ग्रेवी में डाल रही हूं अलका सा मिला देंगे तो ये हमारा मिक्स बेज कोपता सर्व करने के लिए रेटी है अब हम इसे सर्विंग बावल में सर्व कर लेते हैं तो फ्रेंट्स लग रहा है ना ये रेस्टोरेंट स्टाइल मिक्स बेज कोपता करी आप इसे पूरी, पराठा, रोटी, नान किसी केवी साथ खाईए एक खाने में बहुत टेस्टी लगता है आप भी इसे एक बार जरू ट्राइ कीजिएगा और मुझे बताईएगा कि आपको एक ओपता कैसा लगा और हाँ अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन पर जरूर किलिक कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ थैंक्स पॉर वाचिंग